चलो तो आगे बढ़ते हैं। Electrochemistry में अपना लास्ट पार्ट जो बचा है वो ये है कि टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोड डिस्कस करने हैं हमें। जैसे कुछ इलेक्ट्रोड तो हम पहले पढ़ चुके हैं, ये जो सारा का सारा टॉपिक है ये रिलेटेड है electrochemicalcell से, ठीक है, galvaniccell या वोल्टाइक सेल। तो उसमें क्या होता था आप याद करो, मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था डेनियल सेल का। उसमें क्या होता था, लेफ्ट साइड एनोड होता था, राइट साइड कैथोड होता था, लेफ्ट साइड ऑक्सीडेशन होता था, राइट साइड रिडक्शन होता था। तो ये दोनों चीजें हैं, इसको अगर इंडिविजुअल बात करें तो इनको हाफ रिएक्शन बोलते हैं और पूरी की पूरी कंप्लीट सेल रिएक्शन बोलते हैं। तो ये जो हाफ सेल है या हाफ रिएक्शन है, इसी के बारे में हम डिस्कस करना चाह रहे हैं यहां पर, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रोड मतलब ये हाफ रिएक्शन वाली चीजें आ रही हैं आपके सामने, ठीक। तो पहला जिसमें से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, मेटल मेटल आयन इलेक्ट्रोड। अब ये मेटल मेटल आयन इलेक्ट्रोड क्या होती है ये हम पहले ही जान चुके हैं। क्या, जैसे डेनियल सेल था उसमें तुम्हारा एनोड क्या था, Zn वाला, और कैथोड क्या था, कॉपर वाला। तो वो जो मेटल मेटल आयन बन रहे थे वहां पर, तो उसी को ही हम यहां पर एक बार फिर से डिस्कस करने जा रहे हैं, क्योंकि सारे इलेक्ट्रोड के टाइप पढ़ रहे हैं अपन यहां पर। तो ध्यान से देखो क्या होता था, अपने पास एक कंटेनर था और इस कंटेनर में सॉल्यूशन भरा हुआ रहता था, याद आ रहा है? galvaniccell जिसको याद होगा उसको अच्छे से पता होगा ये, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, एक कंटेनर है मेरे पास, ठीक, और यहां पर क्या होगा, Zn या कॉपर की रॉड डली रहती थी, याद करो। तो ये क्या है, मेटल की रॉड है, ठीक है, ये क्या है, मेटल रॉड। और इसके अंदर जो सॉल्यूशन भरा हुआ है वो इसका ही वन मोलर सॉल्यूशन हम भरा करते थे, ठीक है। डेनियल सेल की अगर बात करें अपन, तो यहां पर जो सॉल्यूशन भरा वो किसका भरा, मेटल के ही आयन का। मैंने मान लिया कि मेटल एन पॉजिटिव आयन, इसका सॉल्यूशन यहां पर भरा हुआ है। जैसे Zn होता तो ZnSO4, copper था तो कॉपर SO4, ऐसा था। तो मेटल है तो मेटल के आयन का सॉल्यूशन इसमें भरा है। तो हम रिएक्शन क्या लिखते थे, एट एनोड, एनोड पर क्या रिएक्शन होती थी, मेटल का ऑक्सीडेशन होता था और इलेक्ट्रॉन रिलीज होते थे। जैसे Zn convert होता था Zn two plus plus two electron, उसी टाइप से ही है। और एट कैथोड क्या होता था, एट कैथोड रिडक्शन होता था। क्या metal N positive plus N electron, ये क्या बनाता था, मेटल, इस तरीके से। तो ये रिएक्शन आप जानते हो। रिप्रेजेंटेशन कैसे करते थे, अगर तुम इसको ऑक्सीडेशन वाले पार्ट में लिखना चाहते हो, किसको, इसको मेटल मेटल आयन इलेक्ट्रोड को, तो ऑक्सीडेशन पार्ट में हम ऐसा लिखते थे, मेटल, मेटल आयन और यहाँ एक्वस और यहाँ सॉलिड, ऐसा होता था रिप्रेजेंटेशन। अगर तुम ऑक्सीडेशन हाफ में, मतलब अगर मैं सेल को रिप्रेजेंट करूँ, मैं इसको यहाँ पर लिखना चाह रहा हूँ तो यहाँ पर क्या आएगा, रिडक्शन वाला हाफ आएगा कोई, ठीक है। तो एक पार्ट ये हो गया कि अगर तुम metal metal ion electrode half reaction को अगर एनोड की तरह काम कराना चाह रहे हो तो यहाँ पे लिखो, ये सेल रिप्रेजेंटेशन लिख रहा हूँ मैं, है ना, सेल रिप्रेजेंटेशन। और अगर तुम इसको रिडक्शन में ले जाना चाह रहे हो तो यहाँ पर तुम्हें ऑक्सीडेशन का कुछ लिखना पड़ेगा, और जो हाफ सेल है उसको हम ऐसा लिखेंगे, मेटल एन पॉजिटिव एक्वस से क्या बनेगा, मेटल सॉलिड। तो डिपेंड करता है कि आप लिखना क्या चाह रहे हो, एनोड की तरफ या कैथोड की तरफ। अगर आप एनोड की तरफ लिखना चाह रहे हो ऑक्सीडेशन वाला पार्ट तो ऐसे दिखाओगे, रिडक्शन तो ऐसे दिखाओगे। समझ गए बात को? इसके बारे में हम समझ चुके हैं पूरी चीजें डैनियल सेल में। इसी जैसा एक और होता है गैसियस इलेक्ट्रोड, याद करो, ये तो मेटल मेटल आयन इलेक्ट्रोड हो गया। दूसरा मैंने आपको एसएचई समझाया था, जिसको हम बोलते हैं क्या, गैसियस इलेक्ट्रोड। इसमें मैंने आपको दो चीजें बताई थी, एक बताया था स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड और एक क्लोरीन वाला बताया था, क्लोरीन वाला इलेक्ट्रोड, है ना। तो एक बार फिर से समझते हैं उस चीज को, क्या कहानी है। मेरे पास एक कंटेनर है, मैं आपको इसमें दो चीजें बता रहा हूँ गैसियस इलेक्ट्रोड में, कौन सी कौन सी। पहले नंबर पर कौन सी थी, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, और दूसरे नंबर पे कौन सी थी, क्लोरीन इलेक्ट्रोड। ठीक है, ये वाली मैं आपको समझा देता हूँ, सेम वैसे ही क्लोरीन वाली भी है, है ना। तो क्या कहानी होती है इसमें, सबसे पहली बार डायग्राम बनाएँगे। तो मेरे पास एक कंटेनर है, इस कंटेनर में क्या है, प्लेटिनम की एक फॉइल रहती है और प्लेटिनम वायर रहता है। याद करो, याद करने की कोशिश करो पुरानी चीजें। ये प्लेटिनम वायर हो गया और इसके नीचे प्लेटिनम की फॉइल अटैच्ड है, ठीक। और ये ग्लास ट्यूब में रहता है, तो ग्लास ट्यूब बना देता हूँ मैं। तो ये हो गई अपने पास क्या, ग्लास की एक ट्यूब, जिसमें हम एच टू गैस इंसर्ट कराते हैं, ठीक, ऐसा। और ये क्या है, प्लेटिनम की फॉइल। तो प्लेटिनम की फॉइल है, ये क्या है, प्लेटिनम वायर है, गैस एच टू डाली, और ये जो सॉल्यूशन होता था वो किसका होता था, एच प्लस का सॉल्यूशन इसमें भरते थे अपन, है ना। तो ये एच प्लस का सॉल्यूशन है। और मैंने आपको ये बताया था कि एस एच ई एनोड की तरह काम करे तो क्या रिएक्शन होती है, कैथोड की तरह क्या होती है। तो पहली रिएक्शन मैं ये लिख रहा हूँ, एट एनोड। एनोड पर क्या होता है बताओ, ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन ऐसे दिखाओगे एच टू से two H plus plus two electron, सही। और रिडक्शन कैसे दिखाओगे, एट कैथोड क्या होता है, रिडक्शन।
तो two H plus plus two electron H two, ये रिएक्शन बनेगी तुम्हारी। सेल रिप्रेजेंटेशन कैसे करोगे, ठीक है, वो मेन चीज है। सेल रिप्रेजेंटेशन हम इस तरीके से करेंगे। सेल रिप्रेजेंटेशन ऐसे कि अगर मुझे एनोड की तरफ लिखना है किसे, एसएचई को, तो क्या करेंगे, कैथोड पर यहां कुछ लिखेंगे। भाई इसको आप किसी और से कनेक्ट करोगे ना, किसी और मेटल से या दूसरे किसी गैसियस इलेक्ट्रोड से, तो यहां आप क्या करोगे, दूसरा पार्ट लिखोगे। अगर एसएचई को तुम्हें एनोड की तरह काम कराना है इस तरह, तो तुम्हें ऑक्सीडेशन दिखाना है और रिप्रेजेंटेशन ऐसा होता है, प्लेटिनम एच टू गैस से एच प्लस, ऐसा करते हो, है ना। यहां सॉलिड लिखना चाहो तो वो भी लिख सकते हो, प्लेटिनम सॉलिड। अगर तुम इसका रिप्रेजेंटेशन करवाना चाहते हो कैथोड की तरह, तो यहां कुछ दूसरा वाला पार्ट लिखोगे और यहां क्या लिखोगे, H plus H two platinum solid, ये गैस आयन है तो एक्वस लगा देना है ना, इस तरीके से, ठीक। अगर क्लोरीन होता तो क्लोरीन में ऑक्सीडेशन रिडक्शन देख लेते। जैसे अगर क्लोरीन के बारे में बताऊं तो Cl2 से टू सी एल माइनस और यहां मैं लिख रहा हूं प्लस दो इलेक्ट्रॉन, तो ये रिडक्शन वाली रिएक्शन होती, और टू सी एल माइनस से C L two plus two electron, ये ऑक्सीडेशन होती, मतलब ये एनोड पर होती और ये कैथोड पर होती, तो उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते, इधर चेंज कर देते, ठीक है। तो वो तो रिप्रेजेंट आप कर लोगे कि लिख दूं मैं एक बार, चलो मैं लिख देता हूं। अगर मैं Cl लेता तो क्या होता, ठीक है, तीसरे नंबर पे लिख रहा हूं इसको। अगर क्लोरीन को तुम्हें दिखाना है क्या, ऑक्सीडेशन, तो तुम ऐसे लिखोगे PT solid Cl minus से Cl2 gas aqueous, ऐसा, ठीक। और ऐसा भी कर सकते हो तुम, इसको ऐसा ना लिखो तो ऐसा भी लिखा रहता, कोई दिक्कत नहीं उसमें, Cl2 से Cl minus aqueous और यहां गैस, क्योंकि यहां तुमने प्लेटिनम लिख दिया ना, तो प्लेटिनम के साथ यहां गैस लिखते हैं, ये रिप्रेजेंटेशन होता है ना। और यहां दूसरा पार्ट लिखते, अगर मैं इसी को उस तरफ लिखता तो कैसे लिखता, ध्यान से देखना, Cl माइनस से Cl2 कॉमा प्लेटिनम, ये सॉलिड, ये गैस, और ये क्या आता, एक्वस, और यहां क्या आ जाता, कोई दूसरा पार्ट। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से लिख रहे हो। फिर से सुन लो कैसे लिखना है। अगर आप इलेक्ट्रोड यहां लेते हो प्लेटिनम की, तो इलेक्ट्रोड के साथ गैस लेते हैं साथ में। अब कई लोग यहां कंफ्यूज हो जाएंगे क्या कि सर यहां जीरो से माइनस वन रिडक्शन हो रहा है, ऐसा मत बोल देना। ये जो पार्ट है ना सॉल्ट ब्रिज के लेफ्ट साइड, वहां ऑक्सीडेशन ही कराना है। भले ही मैंने ऐसा रिप्रेजेंट किया, वो इसलिए किया है क्योंकि प्लेटिनम के साथ यहां गैस लिखते हैं, ये बताते हैं कि Cl2 गैस जो है वो प्लेटिनम की इलेक्ट्रोड के साथ यूज किया गया है यहां पे, ठीक है।
तो लिखा भले ही ऐसा है, लेकिन ध्यान रखना यहां रिएक्शन जब लिखोगे तो कौन सी लिखोगे, एनोड वाली, ऑक्सीडेशन वाली। यहां रिएक्शन कौन सी लिखोगे, कैथोड वाली, रिडक्शन वाली, ठीक है। तो ये हो गई आपकी गैसियस इलेक्ट्रोड, और इनको हम पहले भी पढ़ चुके हैं, मेटल वाली, गैसियस वाली। electrochemicalcell में मैंने आपको बताई थी, एसएचई को भी इंट्रोड्यूस किया था वहां पे, ठीक। क्लोरीन वाले भी कुछ क्वेश्चन हम कर चुके हैं पहले। अब इसके बाद जो आने वाली हैं वो आपके लिए नई है, ये मैं आपको पुराना रिवाइज करवा रहा था ताकि आपको समझ में आ जाए कि क्या चल रहा है। अब जो यहां से इलेक्ट्रोड आएंगी इस पर ज्यादा फोकस करना, क्योंकि ये हमने पहले नहीं पढ़ी है, ये हम पहली बार अब पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसको नोट कर लो पहले फटाफट से, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो तो आगे बढ़ते हैं, और यहां से अब आपका ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि पुरानी जो इलेक्ट्रोड हैं तीन, मेटल वाली और गैसियस में दो, हाइड्रोजन वाली और क्लोरीन, वो हम पहले पढ़ चुके हैं। अब यहां से ध्यान देना, ये नया है आपके लिए। देखो अगली इलेक्ट्रोड है metal, metal insoluble salt anion. इसमें हम एक सिल्वर और एक मरकरी की स्टडी करेंगे। अगर सिल्वर इलेक्ट्रोड से मैं स्टार्ट करूं तो पहला वाला मैं सिल्वर वाला बता रहा हूं, देखो कैसा होता है। Metal, metal insoluble salt AgCl और एनायन मतलब Cl minus. Metal, metal insoluble salt क्योंकि पीपीटी होता है ये, और Cl minus. इसकी इलेक्ट्रोड कैसे बनेगी ध्यान से देखना। तो पहले मैं एक काम करता हूं, डायग्राम से समझाता हूं, आराम से समझना क्योंकि पहली बार पढ़ रहे हैं। तो इसमें होता क्या है, एक कंटेनर है, ठीक है। तो ये हो गया भाई साहब अपना कंटेनर। इस कंटेनर में मेटल की रॉड डली हुई है, ये रही अपनी सिल्वर की रॉड, और इस सिल्वर की रॉड पर कोटिंग रहती है AgCl की, ठीक है, पेस्ट एक तरीके से लगा दिया। तो सिल्वर की रॉड पर क्या है, ये AgCl का पेस्ट है। तो ये रॉड है Ag की, यहां से आप सप्लाई से कनेक्ट कर दोगे वायर ऊपर निकाल के, ये है क्या AgCl, और इसमें सॉल्यूशन भरा होता है Cl minus का, ठीक है, KCl वगैरह आप ले सकते हो। तो Cl minus का सॉल्यूशन है, ठीक। अब दो रिएक्शन यहां बनती है एट एनोड। अगर ये एनोड की तरह काम करे तो मुझे एक बात बताओ, एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, ठीक है। तो Ag प्लस Cl माइनस ये बनाता है AgCl और प्लस क्या निकालता है, electron. Ag plus Cl minus AgCl plus electron निकालता है। और एट कैथोड की बात करें तो कैथोड पर क्या होगा, इसका उल्टा, इसका उल्टा, तो AgCl प्लस इलेक्ट्रॉन लेके क्या बनाएगा, Ag प्लस Cl नेगेटिव। चेक भी कर सकते हो आप, जीरो से प्लस वन ऑक्सीडेशन, प्लस वन से जीरो रिडक्शन। कैथोड पे रिडक्शन और एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है galvaniccell में, आप जानते ही हो। सेल रिप्रेजेंटेशन अगर मैं करूं, सेल रिप्रेजेंटेशन। अगर मैं सेल रिप्रेजेंटेशन करूं तो कैसे करेंगे? एक एनोड वाला पार्ट लिखेंगे, कैथोड वाला। किस तरीके से लिखेंगे? एनोड पर क्या होता है? ऑक्सीडेशन, और कैथोड पर रिडक्शन। तो अगर आप इसको एनोड की तरह यूज करवाना चाह रहे हो तो ऑक्सीडेशन ऐसे दिखाते हैं, एजी से AgCl और Cl माइनस, ताकि जीरो से प्लस वन दिख जाए आपको ऐसा, ठीक। और इधर दूसरा पार्ट लगा दोगे, अगर आपने कोई और दूसरी इलेक्ट्रोड यूज करी, मान लो गैसियस इलेक्ट्रोड यूज करी या कोई मेटल इलेक्ट्रोड यूज करी, तो वहां लिख दोगे। ये हो गया पहला पार्ट। दूसरा, अगर आप इसको कैथोड की तरह काम करवाना चाह रहे हो तो एनोड पर कोई और इलेक्ट्रोड आ जाएगी, ठीक। और यहां क्या लिखोगे? Cl माइनस AgCl Ag, ताकि प्लस वन से जीरो आपको दिख जाए। यहां लिख दो क्या? सॉलिड सॉलिड, ये एक्वस लिख दो, यहां लिख दो एक्वस, और यहां सॉलिड सॉलिड। आयन है तो एक्वस, बाकी जो सॉलिड है वो तो सॉलिड। अगर मान लो दोनों ही जगह आप यही लेना चाहते तो इन दोनों को मर्ज कर देते, तो ये वाला लेफ्ट साइड रहता, ये राइट साइड रख देते। समझ रहे हो बात को? अगर मैं दो मेरे पास कंटेनर है, दोनों तरफ ही मैंने यही ले लिया सेम डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन का, तो, तो वो कॉन्सेंट्रेशन सेल बन गई ना। समझ रहे हो बात को? तो मैं ये दोनों भी ले सकता हूं या इसके साथ दूसरे किसी और इलेक्ट्रोड का कॉम्बिनेशन भी ले सकता हूं। मान लो Zn ले लिया मैंने, अगर मैंने Zn ले लिया तो Zn वाला इधर आ जाता, ये वाला इधर आ जाता। समझ रहे हो बात को? अगर गैसियस इलेक्ट्रोड कोई ले लें तो SHE वगैरह भी ला सकते हो, क्लोरीन भी ला सकते हो। तो मिक्स करके क्वेश्चन बन सकते हैं, वो अपन करेंगे बाद में, है ना, अभी पहले समझ लो। तो अगर तुम इसे एनोड की तरह काम कराना चाह रहे हो तो ऐसे लिखो, कैथोड की तरह ऐसे लिखो। समझ गए बात को? तो ये वाली बात हो गई अपनी किसकी, metal metal insoluble salt anion में पहला वाला। नोट करो, फिर मैं मरकरी वाला भी आपको बताता हूं, कैलोमल इलेक्ट्रोड, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला वाला हमारा है इसमें मरकरी वाला, जो मैं आपको बता रहा था। इसमें क्या होता है, मेटल होता है आपका मरकरी, मेटल इनसॉल्युबल सॉल्ट होता है मर्क्यूरस क्लोराइड जिसको कैलोमल बोलते हैं, और एनायन है आपके पास Cl माइनस, मतलब KCl वगैरह का सॉल्यूशन लेते हैं। क्या कहानी है डायग्राम से समझ लो पहले, इलेक्ट्रोड कैसे डिजाइन की जाती है। ये मेरे पास एक है क्या, ट्यूब है इस तरीके से, ठीक है, और इस ट्यूब में कई सारी चीजें हैं, क्या क्या ध्यान से देखना। इस ट्यूब में नीचे भरा होता है यहां पर मरकरी, ठीक है, Hg, उसके ऊपर होता है Hg2Cl2, इसके ऊपर क्या है Hg2Cl2, और उसके ऊपर भरा होता है KCl, ठीक है, मतलब Cl माइनस आयन है, उस तरफ लिखता हूं, इधर रिएक्शन लिखेंगे ना बाद में, ठीक, KCl, और प्लेटिनम का वायर डाला हुआ है इसमें, ठीक है, प्लेटिनम का वायर है इसमें जो कि एक्सटर्नल सप्लाई के लिए क्या है, कनेक्टेड, ठीक है। ये भी एक ग्लास ट्यूब के अंदर आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, समझाने के लिए मैं बता रहा हूं ये बस। तो क्या क्या है, Hg है, Hg2Cl2 है, Cl माइनस और प्लेटिनम वायर से आगे कनेक्टिविटी आप दे देना। अब कहानी क्या है, वही दो कहानियां। अगर तुम इसको एनोड की तरफ लगाना चाह रहे हो तो एनोड पर भाई साहब होता है ऑक्सीडेशन। क्या होता है, ऑक्सीडेशन। तो क्या होता है reaction, two H G plus two C L minus, ये देते हैं H G two C L two plus two electron. देखो इलेक्ट्रॉन निकलना ऑक्सीडेशन हो गया, या ऑक्सीडेशन नंबर से भी चेक कर लो, जीरो से प्लस वन जा रहे हो यहाँ पे। ये हो गई किसकी रिएक्शन, एनोड की। अगर तुम इसको काम करवाना चाह रहे हो कैथोड की तरह, तो एट कैथोड क्या रिएक्शन बनेगी, एट कैथोड जो रिएक्शन बनेगी वो होगी उल्टी इसकी, H G two C L two plus दो इलेक्ट्रॉन क्या बनाएगा, two H G plus two C L negative. तो एनोड की ये रिएक्शन और कैथोड की ये रिएक्शन होती है। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं, सेल रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं इसका, है ना। सेल रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से आप सेल रिप्रेजेंटेशन करोगे। पहला, अगर आप इसको कैथोड की तरह काम करवाना चाह रहे हो और एनोड की तरह काम कराना चाह रहे हो तो उस पर डिपेंड करता है कैसे लिखना है। अगर तुम इसको एनोड की तरह काम कराना चाह रहे हो तो ऐसे लिखना, platinum solid, H G liquid, H G two C L two solid और सी एल माइनस। और इधर क्या करोगे, सॉल्ट ब्रिज के बाद जो भी आप दूसरा पार्ट कैथोड लेना चाह रहे हो, hydrogen electrode, chlorine electrode, metal electrode, silver electrode, तो वो आप दूसरी तरफ लिख देना। दूसरा ये बनता है कि अगर तुम इसको कैथोड की तरह काम कराना चाह रहे हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, सॉल्ट ब्रिज के लेफ्ट साइड ऑक्सीडेशन साइड जो भी आप एनोड ले रहे हो वो लिखो, और कैथोड ये लेना है आपको तो कैसे लिखोगे ध्यान से देखना, C L minus, H G two C L two, H G और प्लेटिनम। स्टेट मेंशन कर दो, solid liquid, solid liquid solid और ये एक्वस, ठीक है, यहां आयन था तो एक्वस, ऐसा समझ गए बात को कैसे लिखना है। तो डिपेंड करता है कि आपको ये जो हाफ रिएक्शंस हम पढ़ रहे हैं ये कहां पर लेना चाहते हो galvaniccell में, उसके अकॉर्डिंग फिर वेरी करेंगी चीजें। अगर तुम इसको एनोड की तरह काम कराना चाह रहे हो तो लेफ्ट साइड लिखना सॉल्ट ब्रिज के, और कैथोड की तरह काम कराना चाह रहे हो तो राइट साइड लिखना। समझ गए बात को, नोट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं, दो और इलेक्ट्रोड हमारी बची हैं, redox electrode और एक स्पेशल टाइप का क्विनहाइड्रोन इलेक्ट्रोड होता है, ठीक है। तो redox electrode में क्या होता है, जैसे एक एग्जांपल से मैं आपको बताता हूं, Fe plus three and Fe plus two, इन आयन से हम जो डिजाइन करते हैं हाफ सेल वो हम पढ़ेंगे, ठीक है। बाकी आप यहां पर और भी ले सकते हो, M N O four minus, M N plus two, S N plus four, S N plus two, मतलब आपको आयन ही मिलेंगे यहाँ पे, क्या मिलेंगे, आयंस मिलेंगे। इसमें इलेक्ट्रोड में जो अपन यूज करते हैं वो प्लेटिनम की इलेक्ट्रोड यूज करते हैं, ठीक है, और उसमें सॉल्यूशन होता है Fe plus three और Fe plus two का। हम यहां पर सिर्फ रिएक्शन की बात करेंगे तो एट एनोड बता दो क्या होगा। अगर एनोड की रिएक्शन लिखूं तो बताओ जरा एनोड पर क्या होता है। पहली रिएक्शन है एनोड पर ऑक्सीडेशन होता है, तो Fe plus two किस में कन्वर्ट होगा, Fe plus three में कन्वर्ट होगा, और क्या देगा आपको, इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन निकलना क्या हो गया, ऑक्सीडेशन, या ऑक्सीडेशन नंबर भी तो बढ़ रही है, इससे भी चेक कर सकते हो। दूसरा यह है कि at cathode, at cathode, cathode पर क्या होता है, रिडक्शन, और रिडक्शन में अगर आप इसको यूज कराना चाह रहे हो कैथोड की तरह तो आप इस रिएक्शन को क्या कर दोगे, पलट दोगे ऐसा। सेल रिप्रेजेंटेशन कैसा बनेगा इसका ध्यान से देखना। सेल रिप्रेजेंटेशन पहला, अगर तुम इसको काम करवाना चाह रहे हो एनोड की तरह तो सॉल्ट ब्रिज के राइट साइड जो भी आप दूसरा इलेक्ट्रोड ले रहे हो, hydrogen electrode, Z N electrode metal वाला, या क्लोरीन इलेक्ट्रोड, या सिल्वर इलेक्ट्रोड, या मरकरी इलेक्ट्रोड, तो वो राइट साइड आ जाएगा। और इसको तुम काम करवाना चाह रहे हो किस तरह, कैथोड, आ, एनोड की तरह, तो एनोड पर क्या दिखाना पड़ेगा तुम्हें, ऑक्सीडेशन, तो इस तरीके से दिखा देते हैं, ठीक है, एक्वस एक्वस। और अगर तुम इसको काम करवाना चाह रहे हो किसकी तरह, कैथोड की तरह, तो तुम इसके लेफ्ट साइड कुछ भी लगा सकते हो, hydrogen, chlorine, silver, mercury, metal, लेकिन राइट साइड क्या लिखोगे, Fe three plus aqueous से Fe two plus aqueous, और यहां पर प्लेटिनम सॉलिड ऐसा, ठीक है। मान लो आपने दूसरी कोई ले ली, M N O four minus से एम एन प्लस टू वाली ले ली, तो भी वेरी कर सकते हो, टेन प्लस फोर से टेन प्लस टू, तो भी ऐसी करेंगे अपन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्विनहाइड्रोन इलेक्ट्रोड के बारे में समझते हैं। क्विनहाइड्रोन इलेक्ट्रोड में क्या होता है, फिर से वही कहानी होगी, दो चीजें हैं यहां पर। एक है अपने पास क्या, क्विनहाइड्रोन, जिसको अपन क्या बोलते हैं, क्यू लिख रहे हैं, ठीक है, जिसको अपन बोलते हैं पैराबेंजोक्विनोन, ठीक है, एक और आप नाम ले लो पैराबेंजोक्विनोन, जिसको मैं क्या लिख रहा हूं, क्यू। तो क्यू कैसा दिखता है, पैराबेंजोक्विनोन ऐसा दिखता है इस तरीके से। और एच टू क्यू लिखते हैं यहां पर, एच टू क्यू किसको लिखते हैं, अपोजिट, ये बेंजीन लगा दी और अपोजिट यहां पे क्या लगा दिए, ओ एच ओ एच लगा दिए, तो इसको क्यू एच टू लिखते हैं, ठीक है, ऐसे। अब मैं लिख रहा हूं इसकी रिएक्शन पहली एट एनोड। अगर तुम एनोड की तरह रिएक्शन करवाना, इसको काम करवाना चाह रहे हो एनोड, तो एनोड वाली रिएक्शन में एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है ना, तो ऑक्सीडेशन हम कैसे दिखाएंगे, ध्यान से देखना। ऑक्सीडेशन दिखाएंगे एच टू क्यू ठीक है, H two Q, H two Q से बन रहा है क्या, Q plus two H plus plus two electron. देखो जरा एच टू क्यू से क्या बन रहा है, Q plus two H plus plus two electron. Electron निकल गए, मतलब क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। और अगर इसी को तुम काम करवाना चाह रहे हो एट कैथोड की तरह, तो तुम्हें क्या दिखाना पड़ेगा, फिर रिडक्शन दिखाना पड़ेगा। और रिडक्शन में कैसे दिखाओगे, Q plus two H plus plus two electron से क्या बनाओगे, H two Q. Cell representation कैसे लिखोगे, सेल रिप्रेजेंटेशन पहला, अगर तुम इसको काम करवाना चाह रहे हो किसकी तरह, एनोड की तरह, तो एनोड पे क्या दिखाना होगा तुम्हें, ऑक्सीडेशन। तो ऐसे लिखेंगे प्लेटिनम, ठीक है, यहां भी प्लेटिनम का वायर यूज करते हैं, प्लेटिनम एच टू क्यू से क्यू और एच प्लस ऐसा। और सॉल्ट ब्रिज के राइट साइड जो भी आपने galvaniccell में कैथोड बनाना है, आपको चाहे हाइड्रोजन का बनाना हो, चाहे क्लोरीन का बनाना हो, चाहे मरकरी का, चाहे सिल्वर का, चाहे मेटल का, तो वो दूसरी तरफ लिख देंगे। और अगर मुझे इसको कैथोड की तरह काम करवाना है तो यहां पर हम क्या करेंगे, जो भी हमने एनोड बनाया, क्योंकि अब तो कैथोड की तरह काम कर रहा है तो एनोड दूसरा होगा, हाइड्रोजन हो, सिल्वर हो, मरकरी हो, कोई भी यहाँ इलेक्ट्रोड हो तो यहाँ लिख देना। और इसको हम ऐसे लिखेंगे H plus Q H two Q और क्या लिखेंगे, प्लेटिनम सॉलिड, इस तरीके से। समझ गए बात को? तो ये थी अपनी इलेक्ट्रोड। पहली और दूसरी वाली तो आप पहले से ही जानते हो, मेटल वाली और गैसियस इलेक्ट्रोड। बाकी की जो मैंने बताई मेटल मेटल इनसॉल्युबल सॉल्ट वाली दो, सिल्वर मरकरी वाली, ठीक है, एक ये वाली और एक ये वाली, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और बेसिकली इसके जो क्वेश्चन है वो jeeadvanced में आने के चांसेस ज्यादा रहते हैं, ठीक है। बाकी जेई मेंस के लिए सिंपल हाफ रिएक्शन देके भी आपको क्वेश्चन दे सकते हैं। तो पहले आप ये नोट कर लो, फिर मैं इसके न्यूमेरिकल आपको कराता हूं किस तरीके से न्यूमेरिकल एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है, नोट करो इसको। चलो आगे बढ़ते हैं। अब टाइप ऑफ इलेक्ट्रोड से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल देख लो कैसे करना है, बहुत अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल होते हैं इसमें, ठीक है। तो ध्यान से देखना जरा क्या बोला है। At P H two E naught quinhydrone का दिया है वन पॉइंट थ्री, आपको ई निकालना है इसका। अब यहां पर कोई और सेल की बात तो कर ही नहीं रहा, इसका मतलब ये सिर्फ एक हाफ सेल दे रखी है, सिर्फ क्विनहाइड्रोन बोल रहे हैं ना, तो मतलब हाफ सेल है। तो अगर हाफ सेल है तो हमें रिडक्शन रिएक्शन लेनी होती है, क्योंकि पोटेंशियल हम कौन सा लेते हैं, रिडक्शन पोटेंशियल, ठीक है। तो रिडक्शन रिएक्शन क्या बनेगी वो देखना, Q plus two H plus, अभी थोड़ी देर पहले बताई थी मैंने, प्लस टू इलेक्ट्रॉन, ये क्या देगा आपको, एच टू क्यू, ठीक है। ये है आपका क्या, पैराबेंजोक्विनोन, और ये हाइड्रोक्विनोन। तो अब मुझे बताओ इसके लिए नर्न्स्ट इक्वेशन लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हैं। क्या, E cell is equal to E naught cell, भले ही हाफ सेल है तो अपन हाफ सेल भी लिख सकते हैं या सेल लिखो, कोई दिक्कत नहीं। Minus zero point zero six divided by N factor, मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है। लॉग के अंदर क्या लिखोगे, वन अपॉन एच प्लस, जो आयन है वो लिख लो बस, वन अपॉन एच प्लस का होल स्क्वायर, इस तरीके से, ठीक है। इसको और इसको छोड़ दो, क्या ले लो, आयन है तो एच प्लस ले लो सिर्फ। अब देखना जरा ई नॉट सेल कितना है, वन पॉइंट थ्री, माइनस ये कितना आ गया पॉइंट जीरो थ्री, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूं, <clears throat> मुझे बताओ पीएच अगर दो है तो H प्लस कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, पीएच अगर टू है तो H प्लस कॉन्सेंट्रेशन होगी टेन की पावर माइनस टू, सही है। तो यहां रख रहा हूं टेन की पावर माइनस टू, जो कि टेन की पावर माइनस फोर बन जाएगा, स्क्वायर है, नीचे ऊपर जाएगा तो टेन की पावर प्लस फोर हो जाएगा। फोर को आगे ले आओ तो one point three minus point zero three into four, multiply कर लो थोड़ा सा, one point three minus point one two, ठीक, वन पॉइंट थ्री में से इसको माइनस कर दो पॉइंट वन टू को, पॉइंट वन एट आ जाएगा आपका answer, sorry one point one eight, one point one eight volt, ठीक है। कैलकुलेशन आप अपने हिसाब से कर सकते हो, कैसे करना है क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया। एक क्वेश्चन और है बहुत बढ़िया सा, ध्यान से देखना। आपसे पूछा केएसपी निकालो, किसका, एजीआई का। सॉल्ट ब्रिज के लेफ्ट साइड कुछ दे रखा है, राइट साइड कुछ दे रखा है। लेफ्ट साइड गौर से देखो क्या दे रखा है, मेटल मेटल इनसॉल्युबल सॉल्ट। भाई एजीसीएल की जगह उन्होंने एजीआई कर दिया, ये भी तो पीपीटी होता है। Metal metal insoluble salt anion, क्योंकि के आई तो आई माइनस के फॉर्म में एग्जिस्ट कर गया ना, के प्लस आई माइनस, तो metal metal insoluble salt anion, ये वाली इलेक्ट्रोड इधर है, और मेटल आयन और मेटल, ये वाली मतलब मेटल मेटल आयन इलेक्ट्रोड। तो इसमें दो इलेक्ट्रोड मिक्स हैं, क्या, metal metal insoluble salt anion और मेटल और मेटल आयन इलेक्ट्रोड। तो मैं क्या करूंगा, अच्छा ध्यान से देखो गौर से, इधर भी सिल्वर इधर भी सिल्वर, ये तो बन गई कंसंट्रेशन सेल। भाई कॉन्सेंट्रेशन सेल तो बन गई ना, इधर भी सिल्वर है इधर भी सिल्वर है, तो कॉन्सेंट्रेशन सेल अगर बन गई तो बताओ जरा कॉन्सेंट्रेशन सेल में एट एनोड क्या होता है, बताओ। ऑक्सीडेशन होता है, तो एजी से क्या बनेगा, एजी प्लस और प्लस इलेक्ट्रॉन। लेकिन इस तरफ आपको एजी प्लस की कॉन्सेंट्रेशन नहीं पता, जिसको मैं थोड़ी देर के लिए एक्स मोलर मान लेता हूं। और एट कैथोड क्या होता है, रिडक्शन, और रिडक्शन में भी क्या इन्वॉल्व हो रहा है, सिल्वर। तो एजी प्लस इलेक्ट्रॉन लेकर क्या बनाएगा, एजी, और इधर तो नाइट्रेट है, नाइट्रेट पीपीटी तो होता नहीं है, तो ये प्योर पूरा का पूरा point zero five molar Ag plus मिल जाएगा। ये बात समझ में आई? ये इधर भी सिल्वर उधर भी सिल्वर, तो कॉन्सेंट्रेशन सेल, कॉन्सेंट्रेशन सेल मतलब ई नॉट सेल जीरो, और इधर ऑक्सीडेशन इधर रिडक्शन, एनोड पर ऑक्सीडेशन कैथोड पर रिडक्शन। तो अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो नेट रिएक्शन बनेगी Ag plus point zero five molar से एजी प्लस एक्स मोलर। और अब आप जानते हैं कॉन्सेंट्रेशन सेल के लिए कैसे लगाते हैं, E cell is equal to E naught cell zero होता है plus point zero five nine, जिसको हम पॉइंट जीरो सिक्स लिखते थे, ठीक है ना, point zero five nine divided by N, N मतलब one, number of electron involve in the reaction, log के अंदर x divided by point zero five, और एक काम करता हूं ई सेल भी पुट कर देता हूं, कितना है पॉइंट फाइव नाइन वन, ठीक है। अब थोड़ा सॉल्व करो, ये जो point zero five nine one है एक्चुअल में, है ना, तो ये पॉइंट हटाओ, नीचे टेन आ जाएगा, पॉइंट यहां आ जाएगा और इससे ये पूरा उड़ जाएगा, तो इधर क्या बचेगा, माइनस टेन। आप एक बार रफ में करके देख लेना, ठीक है। जीरो तो चला गया, इससे ये उड़ाओगे तो टेन आ जाएगा इधर, तो minus ten is equal to log x upon point zero five, और एंटी लॉग ले लो जरा, बेस टेन है ना ये, तो टेन की पावर माइनस टेन, एक्स क्या आ गया point zero five into ten की पावर क्या माइनस टेन, सही है। तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं क्या, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व लिख दूं, क्योंकि यहां से पॉइंट हटाओगे नीचे हंड्रेड आएगा और वो ऊपर जाएगा तो माइनस टू बनेगा और माइनस टेन पहले से, ठीक है। एक्स आने का मतलब क्या है, आपको एजी प्लस की कॉन्सेंट्रेशन पता चल गई किस तरफ, लेफ्ट साइड। तो अब अगर आप जब इसके लिए केएसपी लिखोगे तो केएसपी कैसे लिखते थे, केएसपी क्या आएगा आपका, एजी प्लस की कॉन्सेंट्रेशन और इंटू आई माइनस की कॉन्सेंट्रेशन। अच्छा, आई माइनस की कॉन्सेंट्रेशन तो आपको पहले से ही पता है point zero five, AG plus की ये आ गई, तो मल्टीप्लाई कर दो तो फाइव इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व और आई माइनस की फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू लिख दूं तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर्टीन, ठीक है। तो इस तरीके से आपको केएसपी निकालना है। नोट करो, फिर मैं एक दो क्वेश्चन और करवाता हूं आपको ताकि अच्छी अंडरस्टैंडिंग बने, समझ में आ जाएगा आपको पूरा, है ना। नोट कर लो इसको। चलो आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और देख लो जरा क्या कह रहे हैं इसमें। आपको ई सेल निकालना है, सेल रिप्रेजेंटेशन ये दे रखा है, केसीएल और केबीआर की कॉन्सेंट्रेशन गिवन है और इनका केएसपी गिवन है, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, सॉल्ट ब्रिज के लेफ्ट साइड क्या आ रहा है, सिल्वर electrodes आ रही है और राइट साइड भी सिल्वर आ रही है, इसका मतलब दोनों तरफ सिल्वर है, तो एक कॉन्सेंट्रेशन सेल है, और कॉन्सेंट्रेशन सेल होती है तो एट एनोड क्या होता है बताओ, एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीडेशन, तो सिल्वर कन्वर्ट होगा किसमें, सिल्वर प्लस में, और क्या देगा, इलेक्ट्रॉन। और ये सिल्वर प्लस कहां आ रहा है, ऑक्सीडेशन इस तरफ लिखते हैं, मतलब ये एजीसीएल वाला है, तो एजी प्लस फ्रॉम किससे, एजीसीएल, जिसको मैं क्या मान लेता हूं, सपोज एक्स मोलर मैंने मान लिया, ठीक है। इसी तरीके से एट कैथोड, कैथोड क्या है, राइट साइड वाला सॉल्ट ब्रिज के, मतलब यहां क्या होने वाला है, रिडक्शन, तो एजी प्लस इलेक्ट्रॉन लेके क्या बना लेगा, एजी, और यहां से कॉन्सेंट्रेशन जो आएगी एजी प्लस की उसको वाई मान लेते हैं। इन दोनों को ऐड कर दो तो नेट सेल रिएक्शन आएगी, तो नेट सेल रिएक्शन क्या आएगी वो मैं यहां लिख रहा हूं, नेट सेल रिएक्शन जो बनेगी जैसे हम कॉन्सेंट्रेशन सेल में किया करते थे, सिल्वर सिल्वर कट जाएगा, इलेक्ट्रॉन कट जाएंगे, एजी प्लस से एजी प्लस दिखेगा, लेकिन जो लेफ्ट वाला एजी प्लस है वो वाई कॉन्सेंट्रेशन का है, वाई मोलर का, और ये वाला एक्स मोलर का है, सही बात है। अब यहां पे मैं क्या करूंगा, E cell is equal to Nernst equation, concentration cell के लिए E naught cell zero minus zero point zero six upon N factor silver के लिए क्या आएगा वन, लॉग के अंदर X divided by Y. अब मैं एक्स और वाई निकाल लूं, यहां पुट कर दूं तो आंसर आ जाएगा। और एक्स और वाई कैसे निकलेगा, देखो के एस पी गिवन है आपको, तो एक काम करो आप यहां पर ऐसा लिखो, देखो जो एक्स था वो एनोड वाले साइड से, एनोड मतलब AgCl, तो AgCl से जो Ag प्लस आएगा वो एक्स आएगा, ठीक है। तो मैं यहां पर लिख रहा हूं क्या, KSP किसका, AgCl का, क्या आएगा, concentration of Ag plus into concentration of Cl minus. Ag plus AgCl से क्या माना है, AgCl मतलब एनोड, एनोड मतलब X, तो ये X into Cl minus यहां से कितना है, टेन की पावर माइनस वन, और इसका KSP कितना है, टेन की पावर माइनस टेन। समझ गया, यहां से जो Ag प्लस था वो X था, ठीक है। तो X मोलर जो आ गया, मतलब X कितना आ गया, टेन की पावर माइनस वन था, इधर नीचे ले जाओ फिर वो ऊपर जाएगा तो टेन की पावर माइनस नाइन बन जाएगा ओवरऑल, ठीक है। अब मैं KSP किसका लिखूंगा, AgBr का लिखूंगा। कैसे, concentration of Ag plus into concentration of Br minus. Ag plus यहां से Y आएगा और Br माइनस कहां से आएगा, इधर से कितना, टेन की पावर कितना लिख दूं मैं, माइनस थ्री लिख दूं, ठीक है। और ये कितना है, टेन की पावर माइनस थर्टीन। समझ रहे हो बात को, बहुत आसान है। इसको इधर ले जाओ तो y कितना आ जाएगा, टेन की पावर माइनस टेन। अब यहां पुट कर दें x और y को, तो टेन की पावर माइनस नाइन और टेन की पावर माइनस टेन यहां पुट कर रहा हूं, तो ये ऐसा दिखेगा minus zero point zero six log के अंदर टेन की पावर माइनस कितना है x, नाइन, और ये क्या है टेन की पावर माइनस टेन। टेन की पावर माइनस टेन ऊपर जाएगा तो टेन की पावर प्लस टेन बन जाएगा और माइनस नाइन तो टेन बन जाएगा, लॉग टेन कितना होता है वन, तो ई सेल आ गया माइनस पॉइंट जीरो सिक्स। अगर मान लो आपसे बोले क्या सेल स्पॉन्टेनियस वर्क करेगी, तो आप मना कर दोगे, क्यों, ई सेल क्या है, ई सेल क्या है इसका नेगेटिव, डेल्टा जी क्या आ जाएगा इसका पॉजिटिव, तो नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होगी, ठीक है। अगर आपसे स्पॉन्टेनिटी के बारे में कमेंट करे तो, बाकी ई सेल निकालना था तो माइनस पॉइंट जीरो सिक्स आ रहा है इसका। समझ गए बात को कैसे करना है, नोट कर लो इसको।